नमस्कार, आप देख रहे हैं Samvad AapTak News. Samvad AapTak News में आप बिहार के बाहुबली और मोकामा विधानसभा सीट से राजद विधायक अनंत सिंह को AK-47 और हैंड ग्रेनेड बरामदगी मामले में कोर्ट ने सजा सुनाई है। बता दें कि एमपी एमएलए कोर्ट ने अनंत सिंह को 14 जून को ही दोषी करार दिया था। जैसा कि आपको पता है, वो फिलहाल बेऊर जेल में बंद हैं। अनंत सिंह के लदमा गांव के पैतृक आवास से AK-47 और हैंड ग्रेनेड की बरामदगी मामले में अनंत सिंह ने खुद ही कोर्ट में सरेंडर किया था। इसके बाद से ही अनंत सिंह पिछले 34 महीनों से पटना के बेऊर जेल में बंद हैं। साल 2019 के मामले में कोर्ट ने सुनाई है इनको सजा। एमपी एमएलए कोर्ट के विशेष जज त्रिलोकीनाथ दुबे ने तीन साल पुराने मामले में अनंत सिंह को 10 साल जेल की सजा सुना, सुनाई है। बता दें कि पटना पुलिस की टीम ने 16 अगस्त 2019 को लदमा गांव में अनंत सिंह के घर पर छापा मारा था और AK-47 के अलावा हैंड ग्रेनेड बरामद किया था। वो घर अनंत सिंह का था, लेकिन वहां वह नहीं रहते हैं और उनकी संपत्ति की देखभाल एक केयर टेकर कर रहा था। तलाशी में पुलिस को जो चीजें मिली वो इस प्रकार हैं। अनंत सिंह के घर से तलाशी के दौरान पुलिस ने AK-47 rifle, दो जिंदा हाथ गोले और AK-47 के 26 जिंदा कारतूस बरामद किए थे। बताया जाता है कि AK-47 rifle को झोपड़ी में रखा गया था, जबकि हथगोले उसकी बगल की झोपड़ी में से बरामद हुए किए गए हैं। छापेमारी के बाद पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया था कि AK-47 rifle को समान रूप से प्लास्टिक की थैली में लपेटा गया था, जिसके बाद कार्बन की परतें लगाई दी गई थी ताकि मेटल डिटेक्टर से बचा जा सके। लेकिन अब इन सब चीज़ों से कुछ फर्क नहीं पड़ता। अब विधायक को जेल हो गया है, उनकी सजा को मुकर्रर कर दी गई है और वो अब 10 सालों का सजा काटेंगे।